नमस्कान, बॉबी जा, MNS लीज लाइब में आप सभी का स्वागत आए देखते हैं आज की खास खबर भारत में शबे बारात आज जानिये इसे क्यों कहा जाता है माफी की रात शबे बारात 2019 यहां रमजान के पवित्र महीने के शुरू होने से लगभग 15 दिन पहले मनाया जाता है इस पवित्र रात में अगले साल के लिए सभी मनुश्य की किस्मत तही की जाती है इस रात को अल्ला सभी पापियों को माफ कर देते हैं कॉली बना रहे हैं विराट रिकॉर्ड्स आइपियल में एक टीम से 5000 रन जड़ने वाले एक मात्र खिलाडी कप्तान विराट कॉली के आइपियल में पांचवे शर्टक और मोहीन अली की धमाकीदारपारी की मदद से रॉयल चालेंजिस बैंग लॉर के केके आर्प को हराकर आइपियल 2019 में आर्ट सीबी की उम्मिदे कायम रखी कैप्टन कॉली ने कैप्तन कॉली ने 58 गेंदों पर 100 रन बनाए जिसमें 9 चौके और 4 चके शामिल है मौहीन अली ने केवल 28 गेंदों पर 5 चौके और 6 चकों की मदद से 66 रन बनाए बैंगलोर की यहां 9 मैचों में दूसरी जीत है जबकि केके आर को लगातार 4 मैच जितने के बाद लगातार 4 हार का सामना करना पड़ा उसकी 9 मैचों में यहां कुल 5 पी हार है इसके साथ ही विराट कॉली ने रिकॉर्ड की जंडी लगा दी ट्रेंकल खना ने कुछ यू उड़ाया अरविंद केजरिवाल का मजाग मुँपर चड़े रखे बच्चे की शेयर की फोटो ट्रेंकल खना बॉलिवूड में अपने बेबाक अंदाज और बोल के लिए मानी जाती है ट्रेंकल सोशल मीडिया पर भी काफी एक्टिव रहती है हाल ही में ट्रेंकल ने अपनी सोशल मीडिया पर एक फोटो पोस्ट की है जिसमें उन्होंने दिल्ली के केजरिवाल का जिक्र कर दिया है ट्रेंकल ने अपनी सोशल मीडिया पर एक फोटो शेयर की है जिसमें बच्चे के मुँपर प्लैक रंग की अंडर वियर रख दिया है ट्विंकल ने फोटो शियर करके लिखा है जब आपके घर में कोई केजरिवाल का सपोर्ट करने वाला है मगर उसके पास मंकी क्याप ना हो कसम खाती हूँ मैंने इसे ऐसा करने के लिए नहीं कहा है ट्विंकल के इस पोस्ट के बाद लोग उनको पॉलिटिकल से भी जोडते दिखाई दे रहे हैं सिर्फ यही नहीं ट्विंकल इससे पहले भी कई बार अपने पोस्ट को लेकर चर्चा में रहती है हाल ही मैं ट्विंकल ने अपनी एक पोटो पोस्ट की थी जिसके साथ उन्होंने एक कैप्शन में लिखा था कि जब वो मर जाये तो इसी पोटो का फ्रेम करवाया जाये फिर आया आंदेर रसेल का तूफान 25 गेंदों में नौचक के जड़ते हुए बनाए कई नए रिकॉर्ड RCB से जीत के लिए मिले 214 रन के जवाब में जब कॉलकाता नाइट राइडर्स स्कोर 11.5 के ओवर के बाद उनैसी रन पे 4 विकेट था तो लगा कि ये मैच में जबान के हाथ से निकल गया है लेकिन शुक्रवार को इडन गाइड्स में खेले गए इस मैच में एक बार फिर से रांदेर रसेल ने अपनी तूफानी बैटिंग का जबरदस्त नजारा पेश किया और निदीश राना के साथ मिलकर मैच को आखरी ओबर तक बेहत रोमांचा की सिज़ी पर पहुंच जाया तो मैंस न्यूज लाइक की खपर देखनी के लिए आज ही प्ले स्टोर से मैंस हिंदी एप डाउनलोड करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर धन्यवाद